Hare Krishna. Gita4everyone Club में आपका स्वागत है। तो हम आज अपने पांचवें सेशन पर चर्चा करेंगे, What ISKCON Can Give Me, ISKCON में मेरे लिए क्या है। तो इस्कॉन का जो ये जो शब्द है इसका फुल फॉर्म है international society for Krishna consciousness, अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ। ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ था 1966 में न्यूयॉर्क अमेरिका में, और इसके जो फाउंडर आचार्य हैं वो है his divine grace AC Bhakti Vedanta Swami Prabhupada, जिनको हम प्रेम पूर्वक श्रील प्रभुपाद जी भी कहते हैं और पूरे विश्व में वो श्रील प्रभुपाद जी के नाम से प्रख्यात हैं। प्रभुपाद जी के गुरु महाराज his divine grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Maharaj ने उनको आदेश दिया था कि तुम ये जो चैतन्य महाप्रभु की जो वाणी है, आज से 500 वर्ष पूर्व श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु इस धरती पर अवतरित हुए थे और उन्होंने ये हरिनाम संकीर्तन का प्रचार किया था गीता और भागवत के आधार पर, और उन्हीं की वाणी परंपरा में आते वक्त श्रील प्रभुपाद जी ने फिर पूरे विश्व में प्रचार किया। तो प्रभुपाद जी गुरु महाराज ने कहा था कि तुम जो हो इस चैतन्य महाप्रभु की वाणी को पूरे विश्व में प्रचार कर दो, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु ने ये भविष्यवाणी की थी, पृथ्वी ते आछे यत नगर आदि ग्राम सर्वत्र प्रचार होबे मोर नाम। इस पूरे पृथ्वी पर जितने भी नगर जितने भी ग्राम हैं सब जगह मेरे नाम का प्रचार होगा, कृष्ण नाम का प्रचार होगा। और इस भविष्यवाणी को पूर्ण किया है श्रील प्रभुपाद जी ने। श्रील प्रभुपाद जी ने पहले भारत में बहुत प्रयास किया इसको। तो भारत जब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ 1947 में, तो उसके बाद अंग्रेज चले गए, लेकिन अंग्रेज विचारधारा यहीं रह गई। तो जो भी चीज़ बाहर बंद से आती थी, चाहे वो अमेरिका हो चाहे लंदन हो ब्रिटेन, कहीं से भी, तो उसको लोग बहुत ही ज़्यादा वैल्यू करते थे, उसको बहुत ही महत्वपूर्ण समझते थे। और भारतीय लोगों को जो लोग हैं वो एक निम्न दृष्टि से देखते थे कि भारत एक गरीब देश है और भारत में क्या है। लेकिन उनको ये पता नहीं था कि भारत की जो संस्कृति है, भारत का जो ज्ञान है, भारत का जो धर्म है, वो इतना महान है कि वो पूरे दुनिया को रोशनी प्रदान कर सकता है। इसी विश्वास के साथ श्रील प्रभुपाद जी ने भारत में बहुत प्रयास करने के बाद 1965 में वो एक जलदूत नामक जहाज में, जो कि एक कार्गो शिप था, उसमें अमेरिका गए और वहां पर न्यूयॉर्क में जा करके उन्होंने इस मूवमेंट को स्टार्ट किया। और एक छोटा सा केंद्र, एक गैरेज था, वहां से स्टार्ट किया था और धीरे धीरे बढ़ बढ़ करके आज इतना बड़ा विशाल एक मूवमेंट बन चुका है, जिसमें कई केंद्र है, कई मंदिर है, कई सारे रेस्टोरेंट है, कई सारे फार्म हाउस है और बहुत अनेक अनेक चीजें, अनेक अनेक भक्त हैं।
तो श्रीला प्रभुपाद जी एक बहुत ही विजनरी और एक बहुत ही डेडिकेटेड और एक बहुत ही शुद्ध भक्त थे भगवान श्री कृष्ण के, और उन्होंने इस इस्कॉन मूवमेंट को पूरा सिंगल हैंडेडली स्टार्ट किया और इसकी रूपरेखा रखी ये कैसे आगे बढ़ेगा। तो आप देखोगे प्रभुपाद जी ने विदेश में जा कर के कई जो हिप्पीज लोग हैं, जो अपने घर बार छोड़ चुके थे, जो नशे में धुत थे, जिनको कोई आचरण नहीं था, जिनको जीवन के बारे में कुछ पता नहीं था, उन लोगों को प्रभुपाद जी ने ये भक्ति मार्ग सिखा करके उनके जीवन को धन्य धान्य कर दिया। और प्रभुपाद जी ने ये ज्ञान का जो आधार था वो भगवत गीता और श्रीमद् भागवतम पर। इस्कॉन के जो भी टीचिंग्स है वो श्रीमद् भगवत गीता जो कि 5000 साल पूर्व भगवान कृष्ण अर्जुन को कही थी, और श्रीमद् भागवतम जो सुखदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को कहा था, इन दो मुख्य किताबों पर आधारित हैं। श्रील प्रभुपाद जी ने अपने पूरे जीवन काल में 12 साल के अवधि में 14 बार पूरे विश्व का भ्रमण किया, 108 मंदिर की स्थापना करी, 50 से भी ज्यादा किताब उन्होंने लिखी और अथक प्रयास करके इस पूरे 5000 से भी ज्यादा भक्तों को उन्होंने दीक्षा दिया और ये पूरे विशाल मूवमेंट को उन्होंने खड़ा किया। और उनके जाने के बाद 1970 में प्रभुपाद जी भगवत धाम लौटने के बाद उनके शिष्यों ने इस मूवमेंट को और आगे बढ़ाया और आज की स्थिति में इस्कॉन में 700 केंद्र हैं, 700 मंदिर हैं और अलग-अलग फार्म हाउस हैं, अलग-अलग कम्युनिटीज़ हैं, रेस्टोरेंट्स हैं और बहुत सारी अन्य सुविधाएं उपलब्ध है इस्कॉन में। तो जब आप इस्कॉन में आते हो तो आपको क्या-क्या चीज़ मिल सकता है, आज हम उसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी देंगे। सबसे पहले जब आप आते हो तो आप देखते हो इस्कॉन का एक यूनिक स्टाइल है टेम्पल का। आप कोई भी इस्कॉन मंदिर जाइए, बाहर से देखते आपको समझ में आ जाएगा कि ये कितना सुंदर मंदिर है। इस्कॉन मंदिर बहुत साफ सुथरे होते हैं, उनका जो एक पर्टिकुलर आर्किटेक्चर जो स्टाइल होता है वो बहुत मन को लुभाता है और बहुत सुंदर होता है। ये अपने आप में एक यूनिक कंट्रीब्यूशन है एक यू हमारे सोसाइटी को, जो हमारे इस शहरों के बीच में इस्कॉन मंदिर को बनाया जाता है और वो बहुत दूर से बहुत सुंदर दिखते हैं। जैसे ही आप इस्कॉन मंदिर के अंदर आते हैं तो आप देखते हो श्री श्री राधा कृष्ण की सुंदर प्रतिमा, सुंदर विग्रह और एक उनका एक यूनिक स्टाइल है उनको डेकोरेट करने का, और बहुत ही सुंदर सुंदर जो आउटफिट्स में भगवान के विग्रहों को सजाया जाता है, इतने सुंदर लगते हैं भगवान, मानो अभी बोल उठेंगे। और क्यों ना हो, क्योंकि भगवान की सेवा बहुत ही निष्ठा से, पवित्र तरीके से दिन रात उनकी सेवा की जाती है। भगवान को बहुत सुंदर से सजा करके, उनको भोग लगा करके, उनकी आरती करके उनको सजाया जाता है। फिर आप देखोगे जब इस्कॉन में बड़े-बड़े फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, जैसे जन्माष्टमी हो गया, रथ यात्रा हो गई, और बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े जो फेस्टिवल्स जो है इस्कॉन में आप देखोगे पूरे साल भर जो है इस्कॉन में बड़े-बड़े फेस्टिवल मनाते हैं, जहाँ लाखों लाखों लोग आते हैं। उन फेस्टिवल में भगवानों का अभिषेक किया जाता है। रामनवमी हो गया, चाहे गौर पूर्णिमा हो गई, चाहे जन्माष्टमी हो गई, चाहे राधाष्टमी हो गई, इन भगवान के अवतरित होने के जन्म दिवस पर भगवानों का अभिषेक किया जाता है और प्रचुर मात्रा में लोग आते हैं और सुंदर तरीके से पूरे मंदिर को सजाया जाता है और बहुत अच्छा प्रसाद बनाया जाता है। बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं, नाटिकाएं होती हैं, कथा होता है, कीर्तन होता है, प्रवचन होता है। तो इससे जो पूरा माहौल एक फेस्टिवल का माहौल बन जाता है और इसमें बड़ा आनंद आता है। फिर ISKCON में आप देखोगे सबसे प्रसिद्ध है वो है हरिनाम संकीर्तन। आप कोई भी ISKCON मंदिर चले जाइए, वहां पर आप देखोगे बहुत सारे भक्त तो झूम रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, मृदंग, करताल, इसका जो ध्वनि है उससे पूरा जो मंदिर का प्रांगण है वो गूंज उठता है। जो भी व्यक्ति ISKCON मंदिर में आता है वो जब इस कीर्तन के धुन को सुनता है तो उसका मन प्रफुल्लित हो जाता है और उसका मन जो है वो स्वयं भी थिरकने लगते हैं और वो जो भी अगर इस हरिनाम संकीर्तन में डांस में भाग लेता है तो वो बहुत आनंदित हो जाता है। ये एक, एक स्पेशल फीचर है। हमारे भक्त लोग इवन स्ट्रीट में भी जा करके, रोड में भी जा करके संकीर्तन करते हैं और वो बाकी अन्य लोगों को इनवाइट करते हैं जो लोग के पास समय नहीं है मंदिर आने के लिए, उन तक पहुंच करके उनको ये हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन करने का अवसर प्रदान करते हैं। आप देखोगे हमारे ISKCON की जो फिलॉसफी है, जो इसका दर्शन है, वो इतना सटीक है। आप ISKCON में जब भी आते हैं तो आपको आपके हर प्रश्न का उत्तर मिलता है। आपके मन में कोई भी जिज्ञासा हो उसका उत्तर आपको पूरे शास्त्र के प्रमाणिक आधार पर आपको दिया जाता है। तो ISKCON में भगवत गीता और श्रीमद् भागवतम में जो भगवान ने हमें सिखाया है, जो हमारे पूर्ववर्ती आचार्य ने हमें सिखाया है, वही हम लोगों को बताते हैं। तो इसमें कोई भी चीज़ें मनगढ़ंत चीज़ें नहीं हैं, ये सब प्रमाणिक रूप से परंपरा द्वारा आई, शास्त्र के द्वारा स्थापित किए हुए तथ्यों को हम लोगों को बताते हैं और जिससे उनको बहुत तुष्टि होती है अपने प्रश्नों के उत्तर जान करके। फिर आप देखोगे ISKCON में बड़े-बड़े यात्राएं होते हैं, तो साल में दो या तीन बार जो है हमारे भक्त लोग सब लोग पवित्र धामों का दर्शन करते हैं, चाहे वो वृंदावन हो, चाहे मायापुर हो, चाहे द्वारका हो, चाहे रामेश्वरम हो, चाहे बद्रीनाथ हो। तो बड़ी संख्या में लोग वहाँ जाते हैं, तीर्थ स्थलों का दर्शन करते हैं और वहाँ पर जाकर के भगवान की दिव्य लीलाओं का कथा कीर्तन करते हैं। आप अगर इस यात्रा में भाग लेंगे आपको बड़ा आनंद आएगा और आपको ऐसा लगेगा कि हम कोई दूसरी दुनिया में आ गए हैं। वो एक अलग ही वातावरण बन जाता है जिससे कई लोग जो है यात्रा के बाद अनुभव करते हैं कि हमने कभी आज तक ऐसी यात्रा नहीं की थी जो हमें ISKCON के भक्तों के साथ यात्रा कर करके जो आनंद आया। फिर आप देखोगे प्रसादम, ISKCON का सबसे जो फेमस लुभाने वाली वस्तु है वो है प्रसादम, और उसमें भी सबसे स्पेशल खिचड़ी प्रसाद। तो आप कोई भी ISKCON केंद्र चल जाइए, आपको दिन भर में खिचड़ी प्रसाद या हलवा प्रसाद जरूर मिलेगा आपको। और कई मंदिरों में आपको खासकर संडे के दिन में फुल प्लेट प्रसाद आपको दिया जाता है बिना कोई शुल्क के, फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये प्रसादम इतने टेस्टी होते हैं, क्यों ना हो, क्योंकि इनको पहले भगवान को भोग लगाया जाता है और भोग लगाने के बाद जब जन समुदाय को दिया जाता है तो ये प्रसाद खा करके उन्हें बड़ी तृप्ति होती है, क्योंकि ये भगवान का प्रसाद है। और ये इतना टेस्टी बनता है कि पूरे दुनिया में आपको ऐसा भोजन शायद आपने कभी खाया नहीं होगा। तो ये ISKCON का यूनिक फीचर है प्रसादम। फिर आप देखोगे जब आप ISKCON में आते हो तो आपको कई सारे मित्र मिलते हैं, तो अच्छे मेंटर्स मिलेंगे जो आपको गाइड करेंगे, आपके जीवन को एक दिशा देंगे। तो यहाँ पर जो लोग हैं वो एक सात्विक जीवन को पालन करते हैं और जो भी लोग ISKCON के अंदर में आते हैं उनको वो मदद करते हैं, एक करुणा की भावना से, एक दया की भावना से वो लोगों को सहायता करते हैं, क्योंकि इस दुनिया में बहुत लोग बहुत चिंतित हैं, अनेक अनेक परेशानियों से घिरे हुए हैं। लेकिन जब वो ISKCON में आते हैं तो वो जब लोगों से मिलते हैं तो उनसे एक अच्छा व्यवहार, एक सौहार्द्य उनको दिखाया जाता है, तो उनको बड़ा अच्छा लगता है कि इस दुनिया में अच्छे लोग मौजूद हैं अभी भी। और ISKCON में जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है प्योर लाइफस्टाइल। यहाँ पे जो भी लोग ISKCON में जुड़े होते हैं उनका जीवन शुद्ध होता है, उनके जीवन में वो चार नियम का पालन करते हैं, कोई भी प्रकार का वो मांस नहीं खाते हैं, प्योर वेजिटेरियन होते हैं, कोई प्रकार का वो नशा नहीं करते हैं, कोई प्रकार का वो जुआ सट्टा नहीं खेलते हैं और किसी प्रकार का वो अवैध स्त्री या अवैध पुरुष संग नहीं करते हैं। तो क्योंकि वो ये चार नियम का पालन करते हैं, इससे उनकी जीवन शैली शुद्ध होती है। जब जीवन शैली शुद्ध होती है तो उनका मन शुद्ध होता है और जब मन शुद्ध होता है तो उनकी आत्मा बड़ी आनंदी होती है। इसलिए आप देखोगे ISKCON में लोग बड़े हंसमुख होते हैं और बड़े आनंद से रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनके जीवन शुद्ध है, उनके उनके जीवन में कोई बुरी आदत नहीं होती है, इसलिए वो शुद्ध आचरण का पालन करते हैं। और इस प्रकार ISKCON में जुड़ने के आपको अपने जीवन का लक्ष्य के बारे में जानकारी मिलती है और आपको एक दिशा मिलती है अपने जीवन में आगे बढ़ के किस प्रकार इस मनुष्य जीवन का फुल लाभ उठा करके आप अंत में भगवत प्राप्ति करके अपने जीवन को पूर्णतया सफल बना सकते हो। ISKCON में हर एक प्रकार के व्यक्ति हैं, चाहे वो ब्रह्मचारी हो, चाहे वो गृहस्थ हो, चाहे वो वानप्रस्थी हो, चाहे वो संन्यासी हो। इसमें ऐसा कोई नियम नहीं है कि हमें ISKCON में जुड़ने के लिए क्या हमें फुल टाइम बनना पड़ेगा, नहीं। हमारे ISKCON में बहुत सारे भक्त हैं जो अपना काम भी करते हैं, ऑफिस जाते हैं, जिनका बिजनेस है, वो अपने पत्नी बच्चों के साथ घर में रहते हैं और फिर भी वो ISKCON से जुड़े हुए हैं, ISKCON के नियमों का पालन करते हैं, हर संडे मंदिर में आते हैं, सेवा करते हैं और अपने जीवन को उन्नति की ओर आगे बढ़ाए जा रहे हैं। तो इसीलिए ये श्रील प्रभुपाद जी के अथक प्रयास और उनकी कृपा से एक ऐसा मूवमेंट स्टार्ट हुआ है जहां पर आपको आपके जीवन को किस तरह से संपूर्ण रूप से शुद्ध बना करके उसको सफलता की ओर ले जाने के लिए ये ISKCON आपकी सेवा में सदैव हाजिर है। तो इसका फुल आप लाभ उठाइए और अपने जीवन को सफल बनाइए। हरे कृष्णा। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि आपने इन पांचों सेशंस को बहुत ही पेशेंस के साथ सुना और हम आशा करते हैं कि आपको इससे बहुत लाभ हुआ होगा और आपको अपने जीवन के बारे में बहुत सारा ज्ञान प्राप्त हुआ होगा। हम यही आपसे उम्मीद रखते हैं कि आप Gita4everyone Club से जुड़े रहिए। अभी जो हमारा सफ़र है वो लंबा है और आप जब साथ में चलोगे तो आपको और बहुत कुछ जानने को मिलेगा और आपको बहुत सारे अनुभूतियाँ होंगी, तो इसमें जुड़े रहिए। हमारा चैनल Gita4everyone YouTube channel में आपको और बहुत सारे लेक्चर्स मिलेंगे। भगवत गीता पर आपको संपूर्ण रूप से उसमें लेक्चर्स बताए गए हैं, उनका आप सुनिए और आपको जो गाइड कर रहे हैं उनसे जुड़ के रहिए, ISKCON से जुड़ के रहिए। ये एक बहुत ही सुंदर मार्ग है जो आपको जीवन को पूरी और सफलता की ओर लेके चलेगा और हम सब आपके साथ हैं और हम आशा करते हैं कि आपका जीवन बहुत ही सुखमय होगा और आनंदपूर्ण होगा। हरे कृष्णा।